Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. Guys, मैंने blueprint का जो explanation का वीडियो डाला था, आप लोगों ने उस पर बहुत ज़्यादा सपोर्ट मुझे दिखाया है और मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस भी मिला है। और उसी वाले वीडियो पे जैसे ही वो वाला blueprint का वीडियो मैंने डाला था, कई व्यूज़ मुझे मिले थे, कई बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स देखने मिल रहे थे कि भैया आप हमारे साथ रहो, आप हमें सारी चीज़ें प्रोवाइड करो। तो वैसा ही मैंने किया भी है और आपसे प्रॉमिस किया था उसी टाइम कि आपको सारी चीज़ें मैं प्रोवाइड करूँगा और वैसे ही कर भी रहा हूँ। जैसे ही अपना नया blueprint आया, मैंने बिल्कुल भी टाइम वेस्ट किए बिना एक ही दिन में उसी दिन आपका Swami and Friends का पहला लेक्चर डाल दिया था और Swami and Friends को आपको समझा दिया है। Swami and Friends पूरा चैप्टर मैंने समझा के ख़त्म कर दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जा कर के देख लीजिएगा चैनल पे, आपको Swami and Friends का समझा हुआ लेक्चर पूरा मिल जाएगा। अभी इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं physics और Chemistry को blueprint को इन डिटेल। वैसे तो मैंने blueprint समझा दिया था, पर बच्चे बोल रहे थे कि भैया हमें पूरा इन डिटेल एक एक blueprint चाहिए। तो मैं एक एक तो नहीं, पर फिजिक्स एक वीडियो में physics और Chemistry को कवर करने जा रहे हैं, आपको अच्छी तरीके से पूरी blueprint समझा के दूंगा। उस वाले वीडियो में मैंने थोड़ी हरी भरी ली आपको समझा दिया था, थोड़ी जल्दी में समझाया था। तो इस वाले वीडियो में इन डिटेल आपको पूरी blueprint जो है मैं समझा के दूंगा। तो बिल्कुल टेंशन मत लो, जो भी आपके मन में डाउट चल रहे थे सारे इस वीडियो को देखने के बाद क्लियर हो जाएगी और आपको physics और Chemistry की blueprint समझ में आ जाएगी। इसी के बाद मैं हिंदी और इंग्लिश की भी आपकी blueprint को एक्सप्लेन कर दूंगा, तो बिल्कुल टेंशन मत लेना, मैं आपके साथ हमेशा रहूँगा गाइस। बिल्कुल आपके पेपर होते तक बिल्कुल आपका पूरा सपोर्ट करूँगा, पर आपको भी मुझे थोड़ा सपोर्ट दिखाने की ज़रूरत है। तो अभी आपको मैं समझाता हूँ blueprint आपकी। तो जैसे ही हम physics की blueprint पर चलते हैं, ज़्यादा से जल्दी से जल्दी टाइम वेस्ट किए बिना। तो गाइज़ ये है आपकी physics की blueprint. पहली तो मेन चीज़ जो बच्चों के मन में मतलब जिसके कारण डाउट क्रिएट हुआ कि जो blueprint है वो पूरी तरह से हिंदी में दिया हुआ है। MP board को कम से कम इतना तो समझना चाहिए यार कि ये मतलब हमारे पास English medium वाली बैचेस भी है, तो इंग्लिश में कम से कम blueprint को देना चाहिए, पर ये ऐसी हरकतें करते हैं। तो मैं तो यार MP board के इस फैसले से पूरी तरह मतलब साथ में नहीं हूँ, आपके ही साथ में हूँ, आपके सपोर्ट में खड़ा हूँ, हमेशा आपके साथ ही रहूँगा गाइस। तो अभी मैं आपको पहले blueprint समझा दूँ, पर ये MP board का जो भी फैसला आया है बिल्कुल गलत है। मैं आपके साथ में ही हूँ, आपके ही साथ में मतलब हमेशा रहूँगा भी, और आप जो आपके साथ हो रहा है ये सरासर गलत है गाइस, ये मैं भी एग्री करता हूँ इसमें। तो वो सारी चीज़ों को हम छोड़ के अभी blueprint को समझते हैं। तो blueprint में सबसे पहले आपको ऊपर देखें, इस वाले ऐप में गाइस मैं पेन को यूज़ नहीं कर पा रहा हूँ, तो आपको थोड़ा समझना होगा। आप यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हैं सत्तर नंबर का पेपर रहेगा, आपको तीन ही घंटे का टाइम मिलेगा। तो जो इंग्लिश में है उन सारी चीज़ों को मैं अभी भी आपने अगर नहीं लिखा होगा तो एक पेन और पेपर लेके बैठ जाइए। ये सारी चीज़ें हिंदी में दी है, मैं आपको इंग्लिश में बताने की कोशिश करता हूँ, उनको लिख लीजिए। सबसे पहले जो दिया है स्थिर विद्युत, स्थिर विद्युत का नाम होता है गाइस आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स वाला जो यूनिट है उससे आपके लिए पूछा जाने वाला है छः नंबर का, जिसमें कि यहाँ पे बहुविकल्प यानी objective type tick the correct आएगा एक, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स नहीं आने वाले, एक वाक्य यानी जो वन वर्ड आंसर है वो भी नहीं आने वाला, सही जोड़ी भी नहीं, ना दो नंबर ना तीन नंबर ना चार नंबर और पाँच नंबर का एक क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तो आपका जो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स है उससे पाँच नंबर का हमें देखने मिलेगा, जिसमें कि एक ऑब्जेक्टिव और एक पाँच नंबर का बड़ा क्वेश्चन शामिल हुआ है। दूसरा जो है वो है धारा विद्युत। धारा विद्युत का नाम होता है करंट इलेक्ट्रिसिटी, जिसको कि हम करंट इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं इंग्लिश में।
फिर उसके जो उससे जो मार्क्स का वेटेज है वो है टेन नंबर का। Ten number in the sense आपको यहाँ पे दो ऑब्जेक्टिव देखने के लिए मिलेंगे, जो कि है एक फिल इन द ब्लैंक्स और एक टिक द करेक्ट. उसी के साथ साथ दो नंबर का एक क्वेश्चन और तीन नंबर के दो क्वेश्चन आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी वाली यूनिट से देखने के लिए मिलेंगे। मैं आपको एक और सजेशन दूंगा गाइस कि जो मैंने study material बनाया था उसको ले लेना, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए, ठीक है। अब थर्ड जो थर्ड वाला जो आता है ये है थर्ड वाला जो लिखा है यहाँ पे, ये लिखा है धारा विद्युत, ये सॉरी यहाँ पे जो थर्ड नंबर पे जो भी दिख रहा है आपको धारा करके जो लिखा है, इसका मतलब होता है गाइस धारा वाले का magnetic effect of electric current, ठीक है, magnetic effect of electric current ये है आपके थर्ड नंबर पे लिखा हुआ। इसका जो मार्क्स वेटेज है वो है सिक्स नंबर का। Six number in the sense आपके लिए दो नंबर के यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है और दो दो नंबर के चार दो क्वेश्चंस देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो दिया है चौथे नंबर पे ये है आपका ई एम आई यानी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और अल्टरनेटिंग करंट। फोर्थ नंबर पे जो भी आपको दिख रहा है वो वहाँ पे वो है E M I and A C. तो इससे आपको पूछा जाने वाला है ग्यारह नंबर का, जिसमें कि शामिल हुआ है दो ऑब्जेक्टिव, दो दो नंबर के दो क्वेश्चंस और उसी के साथ साथ पाँच नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन। फिर अब आता है पाँचवा जो कि है विद्युत चुंबकीय तरंगे, यानी इसका मतलब होता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, ठीक है, ये है आपका पाँचवें नंबर पे। तो इससे पूछा जाने वाला है चार नंबर का। चार number in the sense guys छोटा यूनिट है आपके लिए, चाहो तो इसको अभी छोड़ सकते हो और बड़ों पे ध्यान दे दो क्योंकि बड़ों से आपके लिए ज़्यादा पूछे जाने वाला है। तो इसमें शामिल हुए दो ऑब्जेक्टिव और दो नंबर का एक क्वेश्चन। इसके छठवें नंबर पर आता है ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स से गाइस पूछा जाने वाला है चौदह नंबर का। एज यूजुअल सबसे ज़्यादा वेटेज इस बार भी ऑप्टिक्स को ही दिया है, तो ऑप्टिक्स से चौदह नंबर का पूछा जाने वाला है, जिसमें कि है आपके पास एक ऑब्जेक्टिव, ओनली एक ऑब्जेक्टिव और उसके साथ साथ दो नंबर का एक क्वेश्चन, तीन नंबर के दो क्वेश्चन और पाँच नंबर का एक क्वेश्चन, जिसमें से कि एक न्यूमेरिकल पक्का पक्का होना है। अगर ऑप्टिक्स में रे ऑप्टिक्स का इन्होंने कोई सॉल्यूशन नहीं निकाला तो आपके लिए न्यूमेरिकल एक ना एक पक्का आना है, इसमें से आपको न्यूमेरिकल प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि अभी हम कैसे पढ़े, पहले मैं आपको blueprint एक्सप्लेन कर दूँ, फिर उसके बाद सारी चीज़ें बताऊंगा कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे, नोट्स कहाँ से मिलेंगे, कैसे पढ़ना है, सब कुछ बताऊंगा। तो वीडियो के एंड तक देख लेना। पहले मैं आपको blueprint एक्सप्लेन कर रहा हूँ। फिर उसके बाद सातवें नंबर पर जो आता है वो द्रव्य व विकिरण, ये है आपका dual nature of radiation and matter, द्रव्य और विकिरण, ठीक है, dual nature of radiation and matter, जिससे कि पाँच नंबर का पूछा जाने वाला है, जिसमें शामिल हुए दो ऑब्जेक्टिव, जिसमें कि वन वर्ड आंसर है, सॉरी तीन ऑब्जेक्टिव है, जिसमें कि वन वर्ड आंसर दो है और सही जोड़ी एक और दो नंबर का एक क्वेश्चन पूछा जाने वाला है। और फिर ये परमाणु जो लिखा है एट्थ वाले नंबर पे, तो ये है आपका एटम्स एंड न्यूक्लियाई, जिससे कि सात नंबर का पूछा जाने वाला है, जिसमें से भी आपके सामने चार ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं और यहाँ पे आपके लिए देखने के मिल रहा है तीन नंबर का एक क्वेश्चन एटम्स एंड न्यूक्लियाई से। इसके बाद सेमीकंडक्टर्स वाले चैप्टर पे आते हैं हम। सेमीकंडक्टर्स में आपको सात नंबर का देखने के लिए मिल रहा है। सात नंबर में क्या क्या डिवाइडेड है, तो इसमें एक विकल्प यानी वन वर्ड आंसर है, एक सही जोड़ी दो है और दो नंबर के दो क्वेश्चन सेमीकंडक्टर वाले चैप्टर से हमें देखने के लिए मिलेंगे। तो इस तरह सा था आपका physics का blueprint और इस तरह सा था आपका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन physics का। अब हम नीचे बढ़ते हैं इसी blueprint में, तो यहाँ पे जो आपको देखने मिलते हैं ये है सारे डिलीटेड टॉपिक्स। तो अभी जो blueprint आया है इसके अकॉर्डिंग इन टॉपिक्स को आपको करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ये डिलीट हो चुके हैं हमारे सिलेबस में से। तो पहला आता है हमारा इलेक्ट्रिक, जो पहला जो इलेक्ट्रिक चार्जेस एंड फील्ड वाला चैप्टर है, इसमें से आप यहाँ पे देख सकते हैं यूनिफॉर्म चार्ज एंड यहाँ पे थिन स्फेरिकल शीट वाला आपको नहीं पढ़ना है। उसके अलावा जो चैप्टर टू है जो कि हमारा इसके बाद वाला जो कैपेसिटर वाला चैप्टर, चैप्टर टू, उसमें आपको डाइइलेक्ट्रिक वाला नहीं पढ़ना है और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आपको नहीं पढ़ना है, इलेक्ट्रिक पोलराइजेशन सॉरी ये आपको नहीं पढ़ना है। तीसरे पे आता है चैप्टर नंबर थ्री जो कि है करंट इलेक्ट्रिसिटी, तो यहाँ पे आपको कार्बन रजिस्टर के बारे में नहीं पढ़ना और यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि आपको नहीं पढ़ना। इसी तरह आप यहाँ पे सारी चीज़ें देख सकते हैं। मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म में आपको साइक्लोट्रॉन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे आपको टोराइड के बारे में, सोलेनॉइड के बारे में नहीं पढ़ना है। मैग्नेटिज्म एंड मैटर में ये सारी चीज़ें आपको नहीं पढ़ना है। मैग्नेटिज्म एंड मैटर इनने पहले हटा दिया था गाइस और अभी ऐड किया है, फिर भी ऑलमोस्ट बहुत सारी चीज़ें मैग्नेटिज्म एंड मैटर की इन्होंने रिड्यूस कर दी है। अगर चाहो तो बहुत कम चीज़ें हैं आपके पास बची हुई पढ़ने के लिए। साथ में अल्टरनेटिंग करंट से जो चैप्टर यहाँ पे मेंशन नहीं है, जैसे यहाँ पे अल्टरनेटिंग करंट है पर ईएमआई नहीं है, तो ईएमआई यहाँ पे नहीं है, इसका मतलब ईएमआई आपको पूरा पढ़ना है, पूरा पढ़ना पड़ेगा आपको ईएमआई, ठीक है। अल्टरनेटिंग करंट करंट से वॉटलेस करंट और रेजोनेंस को हटाया इन्होंने। ईएम वेव से यहाँ पे basic idea of displacement current को हटा दिया। रे ऑप्टिक्स से अगर देखा जाए तो इतनी चीज़ें हटाई है जी, बहुत बड़ा है गाइस रे ऑप्टिक्स, उसमें से भी इन्होंने रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट हटा दिया, स्पेरिकल मिरर और जितनी सारी चीज़ें जो दिख रही है यहाँ पे वो हटा दी गई है। उसके अलावा चैप्टर टेन से भी refraction of light on plane wall यानी आपका वो एक लॉ है उसको हटा दिया गया है आई थिंक सो। इलेवंथ वाले नंबर पे आपको dual nature of radiation matter से यहाँ पे डेविसन जर्मन एक्सपेरिमेंट को हटा दिया गया है। न्यूक्लियाई से भी देख ले, जो आपके जो चैप्टर रिड्यूस हुए हैं ना गाइस, उसमें से मोस्टली इन्होंने बहुत सारे टॉपिक अगर हटा दिए हैं, अगर देखा जाए तो बहुत सारे। अगर आप पढ़ना भी चाहते हो तो बड़े आराम से कवर कर सकते हो, ये मुझे ऐसा लगता है। फिर भी अभी आपको देखना, अभी मैं बताऊंगा आपको करना क्या है अभी की कंडीशन में। फिर सेमीकंडक्टर्स वाले अगर हम चैप्टर देखें तो इसमें भी ये सारी चीज़ें हटा दी गई, जैसे जीनो डायो जीनो डायोड का हटा दिया गया है, फिर उसके बाद voltage regulator, zener diode as voltage regulator, ये सारी चीज़ें हटा दिया गया। अब यहाँ पे अब जो आप देख रहे हैं ये वो टॉपिक्स है। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में बात करूँ मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की, तो यहाँ पे जो आप चार टॉपिक्स देख रहे हैं इलेक्ट्रिक करंट एंड फील्ड के नीचे, इन सारे टॉपिक्स को आपको पढ़ना है, ठीक है ना। कैपेसिटेंस वाले में यहाँ जो टॉपिक्स आप देख रहे हैं, हर एक चीज़ को बताओगे तो गाइस वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो इन सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है, ठीक है। इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से देख के एक पेन और पेपर लेके नोट कर लो, इन सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है। अब बात करें कि गाइस हमारे physics में अब आपने भैया एक्सप्लेन तो कर दिया, पर अब हम करें क्या, तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा ऑलमोस्ट जितने चैप्टर थे उसको तो मैंने उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दिए है, study material है आपके पास, अगर ले, नहीं लिया हो तो फट से जाके ले लेना, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। इलेक्ट्रो आपका जो study material वो है आपके पास, अगर अभी मैं बोल रहा हूँ कि कुछ दिनों के लिए हम रुक जाते हैं, फॉर एग्जांपल दो या पाँच दिन ज़्यादा से ज़्यादा हम वेट कर लेते हैं, क्योंकि प्रोटेस्ट बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं, टीचर्स भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि अभी तक हमने बच्चों को पढ़ाया नहीं है, अभी हम कैसे एकदम से पढ़ा दें। तो हम कुछ दिन तक वेट कर लेते हैं। अगर कोई अपडेट निकल के नहीं आता है तो मैं आपको मेरे इसी चैनल पर जो रे ऑप्टिक्स है, मैग्नेटिज्म एंड मैटर वाला यूनिट है, न्यूक्लियर वाला यूनिट, सबकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दे दूँगा। इसी के साथ साथ जो बच्चों ने मेरा study material खरीदा होगा वो बोले कि भैया हमने तो पहले खरीद लिया पर अभी उसमें ये सारी चीज़ें कैसे आएगी, तो आप बिल्कुल टेंशन मत लो। जैसे study material मैंने दिया था वैसे ही उसी तरह के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं चैनल पे दूंगा। इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपको सब कुछ मिलेगा यहाँ पे। अभी आपकी जो पेंडेमिक की कंडीशन चल रही है सारी चीज़ों को मैं समझता हूँ और हर तरीके से आपकी हेल्प करूँगा। तो अभी आप मैं इस कहूँगा physics के लिए तो आपने देख लिया, थोड़ी सी बहुत चीज़ें आपके सामने बड़ी है। तो अभी चार पाँच दिन आप जो आपकी नॉर्मल पढ़ाई चल रही थी उसको कंप्लीट कीजिए। जैसे अगर कोई अपडेट आता है तो मैं आपको इन्फॉर्म करूँगा, अगर नहीं आता है तो मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दूँगा। तो अब हम बढ़ते हैं Chemistry की ओर। तो Chemistry में आप देख सकते हैं यहाँ पे भी हिंदी में ही दिया हो, ये एक और शिकायत है MP board की कि उन्होंने इंग्लिश में नहीं दिया। तो यहाँ पे आपको जो पहला वाला दिख रहा है यह है आपका सॉलिड स्टेट, जिससे कि चार नंबर का पूछा जाने वाला और चारों के चारों ऑब्जेक्टिव है, जिसमें एक वाक्य के यानी वन वर्ड आंसर और एक और दो ऑब्जेक्टिव, दो टिक द करेक्ट पूछे जाने वाला है। दूसरे नंबर पे है आपके यहाँ सामने जो दिख रहा है वो है सॉल्यूशंस चैप्टर। सॉल्यूशंस में से पाँच नंबर का पूछा जाने वाला है आपको, जिसमें दो नंबर का एक और तीन नंबर का एक क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। तीसरा आता है विद्युत रसायन यानी कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से भी पाँच नंबर का देखने के लिए मिल रहा है। पाँच नंबर का सीधा सीधा एक क्वेश्चन आपको इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से देखने मिल रहा है। चौथा आता है, चौथा जो आपको सामने दिख रहा है वो चैप्टर है आपका केमिकल काइनेटिक्स। केमिकल काइनेटिक्स से आपके लिए क्या देखने मिल रहा है, यहाँ पे भी पाँच नंबर का वेटेज है, जिसमें कि शामिल है दो ऑब्जेक्टिव और तीन नंबर का एक क्वेश्चन। उसके बाद सतह सतह रसायन जो कि आपका सरफेस Chemistry, चार नंबर, दो ऑब्जेक्टिव और दो नंबर का एक क्वेश्चन। पी ब्लॉक एलिमेंट सबसे ज़्यादा वेटेज रखता है हर साल और इस साल भी है, जिसमें कि आपको देखने के लिए मिलेगी तीन ऑब्जेक्टिव और पाँच नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन। फिर उसके बाद हम डी एन एफ ब्लॉक की तरफ बढ़ते हैं तो पाँच नंबर का पूछा जाने वाला है, जिसमें दो ऑब्जेक्टिव और तीन नंबर का एक क्वेश्चन देखने के लिए मिलता है। फिर उसके बाद यहाँ पे जो आप आठवें नंबर पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे जो आठवां नंबर है, ये आठवें नंबर को हम बोलते हैं कोऑर्डिनेट Chemistry, ठीक है। कोऑर्डिनेट Chemistry से छः नंबर का पूछा जाएगा। मार्क डिस्ट्रीब्यूशन आप देख सकते हैं, दो ऑब्जेक्टिव और दो नंबर का एक दो क्वेश्चन देखने के लिए मिल रहे हैं। फिर यहाँ पे अब आगे बढ़ते हैं तो हेलो एल्केन हेलो एरीन यहाँ पे आपकी ऑर्गेनिक स्टार्ट हो चुकी है। तो हेलो एल्केन हेलो एरीन से पाँच नंबर का डायरेक्ट डायरेक्ट सीधा एक क्वेश्चन आएगा पाँच ही नंबर का। और फिर इसके बाद अल्कोहल फिनॉल ईथर तो सात नंबर का दो यहाँ पे ऑब्जेक्टिव दो नंबर के दो क्वेश्चन देखने मिल रहे हैं और तीन नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन देखने मिल रहा है अल्कोहल फिनॉल और ईथर से। फिर आता है एल्डिहाइड कीटोन कार्बोक्सिलिक एसिड, छोटा चैप्टर बना दिया है इन्होंने इसको, चार नंबर का ही पूछा जाने वाला है, जिसमें कि शामिल हो रहे हैं दो नंबर के दो क्वेश्चन। फिर इसके बाद amines, organic compounds containing nitrogen, तो इससे छः नंबर का, दो नंबर के दो क्वेश्चन और दो ऑब्जेक्टिव देखने के लिए मिल रहे हैं। फिर इसके बाद जैवाणु यानी बायोमोलिक्यूल्स, जिसमें से कि आपको चार ऑब्जेक्टिव देखने, तीन ऑब्जेक्टिव देखने मिल रहा है और इसी के साथ तीन नंबर का एक बड़ा क्वेश्चन देखने के लिए मिल रहा है। तो ये थी आपकी Chemistry की blueprint, I hope आपने नोट कर ली होगी। और अभी जो आप Chemistry के लिए गाइस आपके लिए एक बहुत अच्छी मतलब एक न्यूज़ आ रही है कि इसमें आपको जो पहले सिलेबस था उससे भी आपको कम टेंशन बढ़ा दिया है। कैसे कैसे कि देखो, पहले Chemistry में आपके पास दो ही चैप्टर को रिड्यूस किया था, जो कि था मेटलर्जी यानी general process of isolation of element, और, और उसके साथ साथ पॉलीमर्स। तो इस बार क्या हुआ है, ये दोनों तो नहीं है, जनरल प्रोसेसेस यानी मेटलर्जी वाला तो नहीं है, पॉलीमर्स भी नहीं है, उसके साथ साथ इन्होंने Chemistry इन एवरीडे लाइफ को भी रिड्यूस कर दिया है। तो कहीं ना कहीं नए blueprint से आपका Chemistry का जो बर्डन था वो कम होता है, एक चैप्टर और कम पढ़ना पड़ेगा, उसी के साथ साथ जो आने वाले चैप्टर्स थे उसमें से भी आपको कम कम पढ़ना पड़ेगा। जैसे सॉलिड स्टेट में यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ आपको ये सारी चीज़ें जैसे सेमीकंडक्टर है, पी एन टाइप सेमीकंडक्टर, ये छोड़ सकते हैं आप सॉलिड स्टेट में। सॉल्यूशंस में आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें पढ़ने की जरूरत नहीं, यहाँ पे जो भी दिख रहा है ये सारी चीज़ें आपको पढ़ने की जरूरत नहीं। छठवें नंबर पर आप देख सकते हैं मेटलर्जी, ये पूरी यूनिटी आपको नहीं पढ़ना है। उसके अलावा जैसे पी ब्लॉक में भी देखो इन्होंने कितनी सारी चीज़ें यहाँ पे रिड्यूस करती है, जैसे प्रिपरेशन और phosphine, phosphine sulphuric acid, industrial preparation वगैरह, ये सारी चीज़ें रिड्यूस कर दी। डी एन एफ ब्लॉक में भी बहुत सारी चीज़ें, हेलो एल्केन्स हेलो एरीन्स में डी डी टी वगैरह, ये सारे टॉपिक्स को आपको नहीं पढ़ना है। तो Chemistry कहीं ना कहीं आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो रही है और यहाँ पे आपको और चीज़ें कम हो गई है Chemistry में पढ़ने के लिए। तो आप अगर अभी भी टाइम है, अगर अच्छी तरीके से सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मेरे चैनल पर अपलोडेड है, सारे चैप्टर्स के जाके देख लो। अगर नहीं देखे होंगे तो आपको लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की, तो प्लीज़ जाकर के वहाँ से देख लेना। और इसके अलावा प्लीज़ गाइज आपको एक और सजेशन दे रहा हूँ कि मेरा जो study material है वो बहुत ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल साबित होगा। ये आप देख सकते हो अभी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है, ये मेरा study material है, ये वीडियो मैंने अपलोड किया था, अगर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको क्लिक करके जाके देख लेना और मुझसे जल्दी से जल्दी परचेस करना चाहते हो तो कर लो, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए साबित होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दो। Thank you for watching the video, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।